Hello everyone, good evening. और आज का व्लॉग ना शाम से ही शुरू हो रहा है। सात बज रहे हैं अभी शाम के। और मैं बना रही हूँ फ्रेंच फ्राइज। हुआ क्या, हमें एक शादी में जाना था। आज की एक शादी थी स्टाफ में कहीं कहीं क्या देवबंद थी, तो उन्हें छुट्टी नहीं मिली, वो नहीं आ पाए। फिर हमने डिसाइड किया कि मैं और पायल जाते हैं, मेरठ से इसकी बुआ को ले लेंगे। तो एक तो मौसम ख़राब, दूसरा ओला वालों ने भी मना कर दिया कि हम उस रूट पे नहीं जाते, उबेर वालों ने भी। तो अब हमारा जाना हो गया है कैंसिल। अन्यथा तो मैं और पायल जाने वाले थे, क्योंकि हमें रात में ही वापस आना था, तो शायद इसलिए गाड़ी वालों ने मना कर दिया है। और पायल हो गई है थोड़ी सी अपसेट क्योंकि जा नहीं पाई। तो मैंने उससे पूछा कि कुछ ऑर्डर कर देती हूँ बाहर से, तुम खा लो। कह रही नहीं मुझे कुछ नहीं खाना। फिर मैंने पूछा क्या पसंद है, चलो मैं बना देती हूँ। तो उसने कहा कि मैं फ्रेंच फ्राइज खाऊंगी। फ्रेंच फ्राइज नहीं, चिली पोटैटो, सॉरी मैं भूल गई थी, चिली पोटैटो। फ्रेंच फ्राइज भी आलू के बनते हैं, लेकिन उसको खाने हैं चिली पोटैटो। तो मैंने ये तीन आलू काट लिए हैं, बन जाएंगे क्योंकि थोड़ा सा हैवी होता है तो मैं कम ही बनाऊंगी। चलिए अब आगे रेसिपी देख लेते हैं, ठीक है।
जो आलू मैंने छिल के लिए हैं ना, इन्हें तो हम पहले लंबा काट लेंगे ऐसे थ्री पीस में। अगर दो पीस में काटेंगे तो ज़्यादा मोटे हो जाएंगे, तो थ्री पीस मैंने इन्हें काट लिया है। और अब हम इन्हें क्या करेंगे, थोड़ा लंबा लंबा इस तरह काट लेंगे। सारे ही हमें ऐसे काट के तैयार करने हैं, अच्छे से धो लेंगे ताकि आलू चिपचिपे ना रहे। और अगर आप काट के थोड़ी देर बाद बनाने वाले हैं तो इनमें पानी डाल के रख सकते हैं, नहीं तो काले पड़ जाते हैं। और ये मैंने पानी गर्म कर लिया था तो इसमें डाल देंगे। इसमें डाल के हमें ये फिफ्टी परसेंट पकाने हैं, बस एक बॉईल आने तक अच्छे से हिला के एक बॉईल आने तक पका लीजिए ताकि कच्चापन सा निकल जाए हल्का सा। और पानी ड्रेन कर दिया मैंने और अब इन्हें मैं रख दूँगी ठंडे होने के लिए। चाहे तो आप थोड़ी देर कपड़े से पे रख के फ्रीजर में भी रख सकते हैं, लेकिन मुझे अभी अभी बनाने हैं तो इसलिए मैं अभी इन्हें हल्का सा ठंडा करके बस और रख दूँगी। देखो कितनी भाप उठ रही है। मैं हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ। और ये ठंडे हो गए थे। अब इसमें मैं क्या करूँगी, आधा चम्मच नमक डाल लूँगी, सादा नमक खाने वाला। और इसमें डाल रही हूँ मैं आधा चम्मच अदरक का पेस्ट और आधा चम्मच डालूँगी मैं इसमें कश्मीरी लाल मिर्च।
चिली पोटैटो बनेंगे तो इसलिए थोड़ा तीखे ही होते हैं। और अगर आपके बच्चे नहीं खा सकते तो आप स्किप भी कर सकते हैं मिर्च को। अच्छे से मिक्स कर देंगे और नमक की वजह से ये हल्का सा पानी सा छोड़ देंगे। तो अब हम इसमें पहले तो इनको कर लेंगे, रखना नहीं है, बस लगा के इस तरह अच्छे से हिला लीजिए और हल्का सा पानी छोड़ देंगे ये। तो उसके बाद हमें क्या करना है, इसमें आप डाल सकते हैं अरारोट दो से ढाई चम्मच। आप आलू के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं जितने आप आलू हैं। अगर आपके पास अरारोट नहीं है तो आप इसमें मैदा भी डस्ट कर सकते हैं। और पानी नहीं डालना है, मैंने खाली अरारोट डाला है, मैदा नहीं डाल लिया है क्योंकि मेरे पास थी नहीं, नहीं तो एक चम्मच मैदा भी डालते हैं। तो इन्हें अच्छे से इस पर कोट कर लेंगे। नमक लगाया और अदरक का पेस्ट लगाया तो ये आलूओं पे इस पर हर तरफ कोट हो जाएगा। हिला हिला कर आप अच्छे से इस तरह कोट कर लीजिए। देखो अच्छे से हो गया है, चारों तरफ इस पर लग गया है अरारोट। ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करनी है। अब तेल गरम होने लेंगे, कर लेंगे और चौड़े तले का आप कोई बर्तन ले ताकि अच्छे से फ्राई हो जाए, क्योंकि एक दूसरे के ऊपर अगर डलेंगे तो चिपक जाएंगे। और देखो मैंने छोंक के लिए तैयार किए हैं, हर शिमला मिर्च है, मिर्च है और प्याज काट लिया है। इस तरह गोल काटी है, बीच में कट लगा दिया है। अदरक है थोड़ा सा, बस इतना ही सामान है। थोड़े से सॉस डालेंगे, जब मैं डालूंगी आपको दिखाऊंगी। तो अब तेल गर्म हो गया था तो मैं इसमें डाल रही हूँ जो हमने आलू काट के तैयार किए हैं। और ये बिल्कुल नहीं चिपकेंगे, ना ही मतलब इनसे कोटिंग हटेगी, बहुत अच्छे क्रिस्पी से तैयार होंगे। तो एक बैच मेरा फ्राई हो गया है, अब दूसरा भी बैच कर लेंगे फ्राई। और फिर दोनों को क्या करेंगे कि जैसे एक जैसा कलर देने के लिए, क्योंकि दो बैच अलग-अलग बैच बना रहे हैं तो कलर का डिफरेंस आ जाता है। तो पहले हम दोनों को अलग-अलग फ्राई करेंगे और फिर दोनों को एक साथ फ्राई कर लेंगे। तो ये अब देखो दोनों बैच तैयार हो गए हैं, देख सकते हैं आप कितने अच्छे कुरकुरे से बने हैं। तेल को फुल गरम करके अब एक बार डाल देंगे इसको और अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक पका लेंगे। इससे आपके आलू और भी ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएंगे, बिल्कुल होटल जैसे बनेंगे। और होटल वाले बिल्कुल रेड कलर का ही ना कर देते हैं, वो इसलिए होता है क्योंकि वो कलर डाल देते हैं जब घोलते हैं तब भी और जब इसमें सॉस मिलाते हैं तब भी। तो हम तो अपने घर के लिए हेल्दी वे में बना रहे हैं तो इसलिए हम कलर नहीं डालेंगे। और ना ही मैं किसी भी खाने में कोई फूड कलर डालती हूँ, ना मुझे पसंद है। हम तो जलेबी भी बिना कलर की खाते हैं। तो अब मैं इन्हें एक पेपर पर निकाल लूँगी ताकि एक्स्ट्रा ऑयल इनका निकल जाए और ये हमारे बहुत ही अच्छे क्रिस्पी बन के तैयार हुए। तो ये लीजिए जी, हमारे ये बन के तैयार हो गए एकदम बढ़िया क्रिस्पी। अब हमें करना क्या है, सारा तेल हम एक डब्बे में निकाल देंगे, बिल्कुल एक चम्मच तेल बचाएंगे इसमें। देखो एक चम्मच तेल मैंने इसी पैन में बचा लिया है, पैन में। तो अब इसमें मैं अदरक डाल दूंगी और जो मैंने मिर्ची काटी है हरी, ये डाल दी है।
अगर आपके पास लाल वाली शिमला मिर्च है तो वो भी डाल सकते हैं आप। और मैंने ये प्याज भी इसी में डाल दिया और इसी में डाल दिया शिमला मिर्च। और इसे जो आप ऐसा फूड बनाते हो उसे तेज़ आंच पे बनाना होता है, गैस को मंदी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ना फिर सब्जियां क्रंची ना होकर सॉफ्ट हो जाती हैं, वो पानी छोड़ देती हैं। और अगर तेज़ गैस पे बनाते हैं तो अच्छी क्रंची क्रंची सी हो जाती हैं। अब हम इसमें डाल लेंगे सारे सॉस। तो हमें पहले क्या डालना है, अगर आपके पास शेजवान सॉस है ना, इस तरह शेजवान जो चटनी आती है ये बड़ी काफ़ी तिखी होती है, तो थोड़ी सी मैंने आधा चम्मच ये डाल दिया है। और मैं चिली सॉस भी डाल रही हूँ, रेड चिली सॉस। इसी स्टेज पे आप कलर भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा सोया सॉस डाल दिया मैंने और थोड़ा सा डाल लूँगी सिरका। छोटी चम्मच है मेरे पास ये, तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा मैंने डाल लिया है। तो जी अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये भी तेज़ आंच पे ही हमें भूनना है। यार ये प्रोसेस बहुत जल्दी जल्दी हो जाता है, तो इसलिए आप सब चीज़ अपने पास रखें। अभी मैंने लिया ये एक चम्मच अरारोट और इसमें चार चम्मच पानी डाल के अच्छे से घोल लिया है। अगर आप ड्राई बना रहे हैं तो इतना बहुत है, और अगर आप ग्रेवी वाले बनाना चाहते हैं कोई भी चीज़ तो थोड़ा पानी ज़्यादा ले सकते हैं। तो देखो मैंने इतना पानी डाला था कि बस वो मिक्स ही हुआ है। और अब हम इसमें डाल देंगे अपना जो आलू हमने तल के तैयार करे हैं और बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे इन्हें। बस ज़्यादा देर ढक के नहीं पकाना है, बहुत देर ज़्यादा कि बहुत देर तक पकाओ। अगर आप बहुत ज़्यादा देर तक पकाएंगे ना तो आलू सॉफ्ट हो जाते हैं। अब ये है टमाटो सॉस, हल्का सा मिठास के लिए मैंने इसमें डाल दिया टमाटो सॉस, क्योंकि सॉस में मीठापन होता है। अगर आप चाहें तो इस स्टेज पे इसमें हनी भी डाल सकते हैं, शहद, क्योंकि चिली पोटैटो शहद वाले भी होते हैं, लेकिन मुझे मीठे नहीं करने हैं तो इसलिए मैंने बस थोड़ा सा सॉस डाल दिया है। तो लीजिए जी, बन के तैयार हो गए हैं चिली पोटैटो, बिल्कुल हेल्दी घर के अच्छे सर्व करते हैं। तो इस तरह आप किसी भी प्लेट में निकाल लीजिए। अगर आपके पास घर में गेस्ट आए हैं तो उन्हें सर्व करिए। और ये प्रिपरेशन पहले करके रख लीजिए। तो थोड़े से तिल डाल देंगे, मार्केट में बिल्कुल ऐसे ही मिलते हैं तिल डाल के। देख के मुंह में पानी आ रहा है ना, तो ज़रूर से ट्राई करना एक बार, और आपको कैसी लगी बताना।
बन गए हैं पायल के लिए चिली पोटैटो। पायल खा लो खा लो चिली पोटैटो। बताओ
बढ़िया।
खुश हो गई? अब होटल से मंगवाऊं? होटल से मंगवाऊं?
ना।
पसंद आ गए पायल को? धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद।
तो जी बन गए हैं चिली पोटैटो है। पता है पहले मैंने क्या बोला? फ्रेंच फ्राइज, मैं भूल गई इसको क्या बोलते हैं। तो बन गए हैं, पायल खा रही है, पसंद आ गए हैं, खुश है। देखो खुश है पायल?
हाँ।
ओहो खुश है। और रेसिपी अगर आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना, कमेंट करके बताना कि आपको कैसी लगी है, ज़रूर बनाना अपने बच्चों के लिए। सब्सक्राइब कर लेना ज़रूर से और लाइक भी कर देना वीडियो को। मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए सभी को नमस्ते और राधे राधे। Bye bye.